फ्रेंड्स, आपने थंबनेल में आपने बिल्कुल सही देखा। आजकल एक बहुत बड़ा न्यू प्रॉब्लम है, यानी आपने गूगल बिजनेस प्रोफाइल पर अपना अकाउंट बना लिया है। अकाउंट बनाने के बाद आपने पोस्ट कार्ड के लिए आपने रिक्वेस्ट डाल दिया, पोस्ट कार्ड भी आपके पास आ गया और उसमें पिन है और वो पिन को आपने डाला वेरीफाई करने के लिए, फिर आपका अकाउंट हो गया सस्पेंड। ऐसे प्रॉब्लम आजकल हो रहे हैं और मेरे साथ भी हुआ है और आप में से बहुत सारे लोगों के साथ भी हुआ है। सो, मुझे बहुत सारे लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, कमेंट्स आ रहे हैं कि हमारे साथ ऐसे हो रहा है, तो प्लीज़ हेल्प करिए, क्या करना है कुछ समझ नहीं आ रहा है। अगर आप न्यू Digital Marketing कर रहे हैं या फिर आप कोई बिजनेस ओनर है, आपके साथ ऐसे प्रॉब्लम हो रहा है, ऐसे केस में हमको समझ नहीं आता है कि हम क्या करें। हमको लगता है कि यार शायद कुछ गलत हो रहा है या फिर हमसे नहीं हो पा रहा है। फ्रेंड्स, मैं आपको सबसे पहले बता दूं, आपको डेफिनेटली वरी नहीं होना है, इसका सॉल्यूशन है जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। सो फ्रेंड्स, इस वीडियो को हम दो पार्ट में समझेंगे। पहले समझेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है। हमारे पास पोस्ट कार्ड है, हमारे पास पिन है और पिन डालने के बाद तो अकाउंट वेरीफाई होके लाइव हो जाना चाहिए। अकाउंट वेरीफाई होके लाइव हो तो नहीं रहा है और उल्टा सस्पेंड हो जा रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, पहले ये रीजन समझेंगे, उसके बाद मैं आपको सॉल्यूशन बताऊंगा कि अगर ऐसे होता है तो हमको क्या करना चाहिए, फिर इस सॉल्यूशन को हम कैसे करें। ये दो चीज मैं बताऊंगा। फ्रेंड्स, ये दो चीज मैंने एक्सप्लेन करने से पहले आपको एक चीज बता दूं, लास्ट में मैं आपको मेरा व्हाट्सअप नंबर शेयर करने वाला हूं। बाय चांस किसी को टेक्निकल नॉलेज नहीं है, समझ नहीं आया, आप मेरे से आप सलाह चाहते हैं, वो भी कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट में, पैसा चार्ज नहीं करूंगा इसके लिए। सो, आप मुझे व्हाट्सअप नंबर पे कनेक्ट कर सकते हैं जो मैं वीडियो के एंड में दूंगा। लेकिन मैं सिर्फ वही लोगों को मैं सपोर्ट करूंगा जो हमारे सब्सक्राइबर होंगे, जो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए होंगे। इसके लिए एक छोटा सा कंडीशन है, आप सब्सक्राइब अगर किए हैं तो आप मुझे स्क्रीनशॉट लेके मुझे व्हाट्सअप करना, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना। उसके बाद फिर आप मुझे व्हाट्सअप में कनेक्ट कर सकते हैं, तो मैं आपको डेफिनेटली हेल्प करूंगा। आप में से बहुत सारे मेरे व्यूअर्स हैं, मेरे दोस्त हैं, आप मेरे वीडियो देखते हैं, आपको अच्छा लगता है, लेकिन आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो इसके लिए मेरा रिक्वेस्ट है प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इस टाइप के न्यू जो प्रॉब्लम सॉल्विंग वाले वीडियो गूगल बिजनेस प्रोफाइल में मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले समझते हैं कि आपका अकाउंट जो है पिन डालने के बाद सस्पेंड क्यों हो जाता है। यहाँ पे सस्पेंड जो होता है ना, ये गूगल के गलती की वजह से नहीं होता है, आप गूगल का गलती नहीं निकाल सकते, आपके गलती की वजह से होता है। क्या गलती आप करते हैं पता है? क्या गलती करते हैं? 90% लोग जो है सबसे पहला गलती करते हैं, उनका प्राइमरी कैटेगरी या सेकेंडरी कैटेगरी गलत डालते हैं।
या फिर बिजनेस प्रोफाइल बनाने के बाद और पोस्ट कार्ड आते तक ये जो टाइमलाइन लेता है, आठ दस दिन पंद्रह दिन जो टाइम होता है, इस टाइम पे हम हमारे प्राइमरी कैटेगरी या सेकेंडरी कैटेगरी जो है, जब हम अकाउंट क्रिएट किए थे, जिस टाइम पे हमने पोस्ट कार्ड के लिए हमने रिक्वेस्ट डाला, उस टाइम पे जो हमने प्राइमरी कैटेगरी या सेकेंडरी कैटेगरी या बाकी सारे इंफॉर्मेशन जो हमने डाले थे और हमारे पोस्ट कार्ड आते तक हमने एक दो बार तीन बार उसको एडिट करने के लिए कोशिश की। हो सकता है आप में से किस, किसी ने प्राइमरी कैटेगरी को एडिट किया होगा, हो सकता है आप में से किसी ने सेकेंडरी कैटेगरी को एडिट किया होगा, हो सकता है आपने, आप में से किसी ने वेबसाइट डिफरेंट डाला उसको चेंज कर दिया, आपने डिस्क्रिप्शन डिफरेंट डाला आपने चेंज कर दिया, आपका टाइमिंग डिफरेंट डाला आपने चेंज कर दिया। यानी गूगल बिजनेस प्रोफाइल का अकाउंट बनाते वक्त आपने जो सारे इंफॉर्मेशन दिए थे उस इंफॉर्मेशन पे आप हंड्रेड परसेंट आपने छेड़खानी की है, ये श्योर है, हंड्रेड परसेंट मैं बता रहा हूं। सो ये अगर आप करोगे तो चांसेस है आप पिन डालने के बाद भी आपका अकाउंट सस्पेंड होगा, क्योंकि कोविड के बाद जो है ना फ्रेंड्स, गूगल बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट हो गया है। आप सब लोग जानते हैं ये गूगल बिजनेस प्रोफाइल जो है ये गूगल के फ्री वाले प्रोडक्ट है, उसके लिए आप गूगल को पैसे नहीं देते हैं। इसके लिए आपको थोड़ा सा केयरफुल होके काम करना पड़ेगा। ये आपके लिए लीड जनरेशन के मशीन बन सकते हैं अगर आप इसमें ठीक से काम किए। यहाँ पे मैं आपको बता दूं एक चीज, अगर आप में पेशेंस है, अब आप ऑर्गेनिक लीड जनरेशन मशीन आप बनाना चाहते हैं तो गूगल बिजनेस प्रोफाइल आपके लिए राइट प्लेटफॉर्म है। अगर आपके पास पेशेंस नहीं है, कल के कल आपको रिजल्ट चाहिए, ऐसे केस में गूगल बिजनेस प्रोफाइल आपके लिए नहीं है, ये मत करिए, आप रिजल्ट प्रोड्यूस ही नहीं कर पाएंगे। यहाँ पे patience is the key to success Google business profile के लिए। तो आपको वेट करना पड़ेगा, काम करना पड़ेगा। रातों रात यहाँ पे ओवरनाइट सक्सेस नहीं होता है। बहुत सारे लोग, मैं सुना है कि एक दो महीने में गारंटी दे देते हैं कि आपका प्रोफाइल को रैंक करा देंगे, ऐसा नहीं होता है, नहीं होता है। अगर आप ऐसे किसी के बातों में आ रहे हैं तो पहले तो आपका ही मिस्टेक है। तो यहाँ पे जो मैं, मैंने आपको गलतियां गिनवाया, प्राइमरी कैटेगरी आपको अगर नहीं समझ आ रहा है ना फ्रेंड्स, आप आपके कंपिटिटर्स तो पता होगा, आप जिस बिजनेस पे हो, आपका जो प्रोडक्ट है, आपका जो सर्विस है, आपको आपका कंपिटिटर्स डेफिनेटली पता होगा, तो उन कंपिटिटर का आप प्राइमरी कैटेगरी चेक कर लीजिए, तो वो सेम टू सेम डाल दीजिए। और प्राइमरी कैटेगरी चेंज नहीं करना है फ्रीक्वेंटली, नहीं, एक बार भी दो बार भी चेंज कर दोगे तो अकाउंट सस्पेंड। सेकेंडरी कैटेगरी आपको नहीं चेंज करना है। इसके साथ साथ और क्या गलती करते हैं, आपका अकाउंट जब तक वेरीफाई नहीं होता है ना फ्रेंड्स, तब तक आपका अकाउंट पब्लिक के लिए विजिबल नहीं होता है। बहुत सारे लोगों को ये बात भी नहीं पता है, उनको ऐसा लगता है यार मेरे अकाउंट बना दिया, लोगों को दिख ही नहीं रहा है, वो उनके लिंक लोगों को शेयर करने लगते हैं, उसमें बहुत सारे प्रोडक्ट्स डाल दिए, उसमें बहुत सारे इंफॉर्मेशन डाल दिए, किसी और का फोटोग्राफ्स वगैरह उठा के, उसके पास खुद का कुछ ओरिजिनल नहीं है, उठा के उसने पोस्ट कर दिए। भाई साहब गूगल को पता चलता है कि आपने फोटोग्राफ्स कहाँ से लिया, आपका ओरिजिनल फोटोग्राफ्स नहीं है करके, आपने किसी और का फोटोग्राफ चुराया और आपने इसमें डाल दिया, आपको नहीं पता है, आपको लगता है कि किसी को नहीं पता है, लेकिन गूगल बाबा को पता चलता है। तो ऐसे केस में मेरा एक लाइन का सुझाव है, आपने पोस्ट कार्ड रिक्वेस्ट जब आपने डाला, वो बटन पे जब आपने क्लिक किया, उसके बाद प्लीज आपके प्रोफाइल पे ज़्यादा कुछ भी एडिट आपको नहीं करना है। एडिट आपको करना है एक बार आपका अकाउंट वेरीफाई हो जाए, उसके बाद आप छोटा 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 एडिट करना है, लेकिन प्राइमरी कैटेगरी सेकेंडरी कैटेगरी में छेड़खानी नहीं करना है। उसमें करोगे तो फिर टाटा, मतलब आपका अकाउंट सस्पेंड होगा। तो ये एक मेजर रीजन है, इसके वजह से आपका अकाउंट सस्पेंड होता है फ्रेंड्स। अभी इससे बचना कैसे है ये मैं आपको बताने वाला हूँ, है ना। आप चाहते हैं ना इससे कैसे बचे, तो इससे बचने के लिए मैं आपको दो तीन तरीका बताऊंगा। इस तरीका को आपको ध्यान से सुन, सुनना है, ध्यान से समझना है। पहले तो एक जीमेल आईडी, जिस जीमेल आईडी से आपने अकाउंट बनाया है उस जीमेल आईडी से आपको मेल करना होगा गूगल सपोर्ट को। आपने सुना, जिस जीमेल आईडी से आपने गूगल बिजनेस प्रोफाइल का अकाउंट बनाए होंगे उस जीमेल आईडी से आपको गूगल को मेल करना होगा। उस मेल में आपको दो तीन चीज देने होंगे। आपका यूआरएल, यानी आपने जो बिजनेस प्रोफाइल बनाया है उसका यूआरएल, यूआरएल कैसे फाइंड आउट करते हैं तो उसका वीडियो मेरा है, आप देख लेना। तो गूगल बिजनेस प्रोफाइल का यूआरएल, उसके साथ साथ उसी ईमेल आईडी, जी जीमेल आईडी जो है जिसमें से आपने अकाउंट बनाया वो जीमेल आईडी और एक कंटैक्ट नंबर। उसके साथ साथ आपको गूगल को बताना है कि आप क्यों ईमेल कर रहे हैं। आपको गूगल को ये बताना है कि मैंने अकाउंट, न्यू अकाउंट बनाया था, मेरे बिजनेस इस जगह पे है, मेरे बिजनेस यहाँ पे एक्चुअल में एग्जिस्ट करता है, लेकिन मैंने पिन नंबर डालने के बाद हमारा अकाउंट जो है सस्पेंड हो गया, तो गूगल बाबा आप प्लीज़ हमारा अकाउंट को वेरीफाई कर लीजिए और हमारा अकाउंट को एक्टिवेट कर दीजिए। ऐसा आपको मेल करना पड़ेगा। लेकिन छोटा मोटा कुछ कंडीशन से आप मेल करने से पहले आप री इंसिस्ट फॉर्म भर सकते हैं। री इंसिस्ट फॉर्म अगर आप भर देते हैं तो ये काम आपका बहुत आसान हो जाता है। अगेन री इंसिस्ट फॉर्म कैसे भरते हैं उसका भी वीडियो है, आप देख लेना, मेरे ही वीडियो है, किसी का भी आप वीडियो देख सकते हैं। अगर आपने री इंसिस्ट फॉर्म नहीं भरा फिर भी आप मेल कर सकते हैं। जो मेल आईडी है वो मैं आपको यहाँ पे ऑन स्क्रीन गूगल का मेल आईडी मैं आपको नहीं बता सकता। आप मुझे व्हाट्सएप में पूछना, मेरे नंबर जो है एंड में दूंगा, सो व्हाट्सएप में पूछना, मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगा, जरूर व्हाट्सएप कर दूंगा, इतना ट्रस्ट करना। और मैंने कुछ वीडियो में मैंने कमेंट्स में भी दिया हुआ है, तो आप में से जो व्यूअर्स जिनको पता है ये वाले ईमेल आईडी, आप कमेंट्स में डाल देना ताकि दूसरे लोगों को सपोर्ट हो जाएगा। मैं आपको पर्सनल व्हाट्सएप में शेयर करूंगा, ठीक है। सो उस ईमेल आईडी पे आपको ईमेल करना है गूगल बाबा को आपको ये लिख के ईमेल करना है। लेकिन अगर ये दो चीज़ आप नहीं दोगे तो आपका अकाउंट रिकवर नहीं होगा। आपका यूआरएल आपको डेफिनेटली देना है, उसी ईमेल आईडी से आपको मेल करना है, कौन से मोबाइल नंबर देना है, जो मोबाइल नंबर आपने अकाउंट क्रिएट करते वक्त मोबाइल नंबर आपने डाले थे आपको वही मोबाइल नंबर देना है। इसके साथ साथ आपको दो तीन प्रूफ देने होंगे कि एक्चुअल में आपका बिजनेस था, है, उसका दो तीन प्रूफ देने होंगे। जैसे कि हो सकता है आपका जीएसटी, हो सकता है आपका कोई ट्रेड लाइसेंस हो, हो सकता है आपका कोई लोकल लाइसेंस हो, हो सकता है आपका electric bill, mobile bill, telephone bill, internet bill, या फिर आपका एमएसएमई लाइसेंस होगा, या फिर आपका उद्योग आधार लाइसेंस होगा। इस टाइप की चीज़ें आप दे सकते हैं। यहाँ एक ट्विस्ट है फ्रेंड्स, बहुत सारे लोगों के केस में क्या होता है कि उन्होंने गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे जो एड्रेस डाला है वो एड्रेस और उनके जो, जो आईडी प्रूफ है वो एड्रेस मैच ही नहीं कर रहा है। एक एग्जांपल देता हूँ, मान लीजिए कि मेरे ऑफिस जो है फिफ्थ फ्लोर पे है, हमने गूगल बिजनेस प्रोफाइल पे फाइव टी एच फ्लोर लिखा है और हमारे एड्रेस में एफ आई वी ई फाइव लिखा है। इसका मतलब गूगल के नज़र में दोनों अलग-अलग एड्रेस है। तो आप पहले इंश्योर हो जाइए, आज आपका अकाउंट में प्रॉब्लम नहीं आया तो कल प्रॉब्लम आ सकता है, परसों प्रॉब्लम आ सकता है। इसके लिए आपका अकाउंट में वही एड्रेस होना चाहिए जो एक्यूरेटली आपके पास जो लीगल डॉक्स है उसमें जो एड्रेस है। अगर नहीं है उसका मैंने दूसरा तरीका पर्सनली बताऊंगा, वीडियो में नहीं बता सकता मैं। सो, आप लोग को पता है, स्मार्ट हो, एड्रेस में कैसे क्या करते हैं, है ना। गूगल को देखना है कि आपके पास एक्चुअल में एड्रेस है कि नहीं है। सो, आप अगर आपका एक दो तीन कोई भी एड्रेस प्रूफ जो आपके लीगल एड्रेस है, सो वो अगर आप दे देते हैं ईमेल में और ये सारी चीजें लिखते हैं तो भी आपका अकाउंट जो है एक्टिव कर देते हैं। इसको, इस प्रोसेस को स्पीड अप करने के लिए और एक छोटा सा तरीका आप कर सकते हैं। क्या है कि एक छोटा सा वीडियो बना सकते हैं। आपका डेफिनेटली फिजिकल प्लेस होगा। देखिए बहुत सारे लोग ऐसे आ रहा है कि मेरे फिजिकल प्लेस नहीं है, हमने तो ऐसे क्रिएट किए हैं। भाई उन लोगों के लिए नहीं है, मैं ऐसा गलत वाले चीज़ें आपको नहीं बताऊंगा, गलत तरीका भी नहीं बताऊंगा और गलत करना भी नहीं चाहिए। अगर ऐसा आप कर रहे हैं आपका अकाउंट सस्पेंड होने वाला है, आज नहीं तो कल हो जाएगा, क्योंकि गूगल 360 डिग्री व्यू जो कर रहा है उसके वजह से गूगल चेक करता है कि आपका एक्चुअल में लोकेशन एग्जिस्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा है। इसके लिए आप बच नहीं सकते गूगल से, है ना। सो प्लीज़ इसमें फेक नहीं करना, फेक करोगे तो प्लीज़ मुझे आप कंटेक्ट मत करना, क्योंकि मैं ऐसे सपोर्ट नहीं करता हूँ फेक वाले चीज़ को, है ना। सो, यहाँ पे मैं आपको जो वीडियो का बताया, एक छोटा सा 15-20 सेकंड का आपको वीडियो बनाना है, एकदम प्रोफेशनल वीडियो नहीं होगा चलेगा। आप मोबाइल को ऐसे पकड़ना खड़ा और पकड़ के आपको वीडियो में बोलना है कि hi, this is example, this is Bansidhar and I am Bansidhar, this is my business. And आपको थोड़ा सा आपका अगर कहीं पे दरवाज़ा है, कहीं पे बोर्ड वगैरह लगाए हो गए तो वो आप दिखा देना जहाँ पे आपका बिजनेस नेम और एड्रेस वगैरह दिख रहा होगा, और थोड़ा सा सराउंडिंग दिखा देना और उसमें आपको बोलना है कि ये एक्चुअल में एग्जिस्ट करता है ये लोकेशन में। सो ये मेरा प्रूफ है कि हम लाइव है, हमारा बिजनेस चालू है। इसके लिए प्लीज़ मुझे, मेरा रिक्वेस्ट है, आप मेरा हमारा जो प्रोफाइल है उसको वेरीफाई करके एक्टिव कर दीजिए। सो तरीका है फ्रेंड्स, आपको ईमेल करना है, ईमेल आईडी मैं आपको दे दूंगा।
दूसरा है आपको आपका जीमेल आईडी से मेल करना है, जिस जीमेल आईडी से आपने आपका अकाउंट बनाया होगा उसमें आपको यूआरएल देना है, उसमें आपको फ़ोन नंबर देना है जो फ़ोन नंबर आपने डाले थे। उसके साथ साथ आपको रीजन लिखना है कि क्यों आप ईमेल कर रहे हैं। उसके बाद आपको आपका लीगल डॉक्यूमेंट्स जो है दो तीन आप प्रूफ दे सकते हैं, जो प्रूफ है मैंने आपको बता दिया। इलेक्ट्रिक बिल हो सकता है, जीएसटी हो सकता हो सकता है, ट्रेड लाइसेंस हो सकता है। उसके बाद उसमें एक छोटा सा वीडियो अगर आप शूट करके डाल देते हैं, इतना आप करने के बाद, मेल करने के बाद आपको वेट करना पड़ेगा एक दिन, दो दिन, तीन दिन, किसी किसी का सात आठ दिन भी लगता है। यहाँ आपको घाई नहीं करना है। बहुत सारे लोग यहाँ पे क्या गलती करते हैं, मेरे से वीडियो में सुन लिया, समझ लिया, मेल कर दिया, दो घंटे के बाद आपने चेक किया मेल नहीं आया, फिर से मेल ठोका, तीन घंटे के बाद चेक किया मेल नहीं आया, फिर से मेल किया। ऐसे केस में परमानेंटली रेस्ट्रिक्ट हो जाओगे। गूगल का ईमेल आईडी का गलत इस्तेमाल आप नहीं कर सकते, प्लीज मत करना। ऐसा आप कर रहे हो इसके वजह से आपका अकाउंट रिकवर नहीं हो रहा है। आपको एक बार मेल करना है, फिर आपको वेट करना है, क्योंकि गूगल फ्री ऑफ कॉस्ट में दे रहा है तो वो भी लिमिटेड रिसोर्सेज पे काम करते हैं ना, फ्री वाले चीज़ों में जहाँ पे वो आप पैसे पे करते हो वहाँ पे डेफिनेटली उनका सपोर्ट बहुत अच्छा है। फ्री वाले केस में उतना अच्छा सपोर्ट नहीं होता है। इसके लिए गूगल का रिसोर्सेज जो है उसको भी आपको संभाल के यूज़ करना पड़ेगा। आपको मेल करके आपको वेट करना पड़ेगा। जो मेरा अनुभव है एक दो दिन तीन दिन में मैक्सिमम हो जाता है, किसी किसी के केस में छः सात दिन लग सकता है, लेकिन प्लीज़ वेट करना। छः सात दिन तक अगर आपने वेट किया, कुछ भी रिप्लाई नहीं आया तो दोबारा ईमेल कर सकते हो, लेकिन सेम डे पे दो तीन बार बिल्कुल ईमेल नहीं करना, आप परमानेंटली आपका वो अकाउंट चला जाएगा। सो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मेरा रिक्वेस्ट है इस टाइप की जो प्रॉब्लम सॉल्विंग वीडियो है गूगल बिजनेस प्रोफाइल के रिलेटेड मैं आपके लिए लाता रहता हूँ। इसके लिए मेरा रिक्वेस्ट है आपको प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और मेरा जो मोबाइल नंबर है जिसमें आपको सिर्फ व्हाट्सअप करना है वो नंबर है nine double zero four nine six one nine one zero. So nine double zero four nine six one nine one zero, तो ये मेरा मोबाइल नंबर है। यहाँ पे सिर्फ आपको व्हाट्सअप करना है, प्लीज़ आप लोग डायरेक्ट कॉल मत करना। मैं सभी लोगों को कोशिश करता हूँ आप लोग को आंसर करने के लिए, लेकिन आप अगर मुझे व्हाट्सअप करोगे तो मैं टाइम निकाल के आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो अगर किसी का फ़ोन में अगर रिप्लाई नहीं कर पाया होगा प्लीज़ मुझे माफ़ करना, क्योंकि आप में से बहुत सारे लोगों का मुझे फ़ोन आता है, व्हाट्सअप आता है। इसके लिए मैं कोशिश करता हूँ कि वीडियो बना के आपको इस प्रॉब्लम का जो भी प्रॉब्लम है उसका सॉर्ट आउट करूँ। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स अगले वीडियो में। Thank you so much friend, please subscribe करना मत भूलना। चलिए फिर मिलते हैं, हैव ए गुड डे।